उत्रगन के रूर्की में विधार काजी निजामुदीन के समर्थकों का हंगामा दूसरे समुदाय के घरों पर पत्राब कारों पिडितों ने पुलिस से की इंसाफ की मान यूफिके मिरट में दो पक्षों में पत्राब हो गया जहां कई लोग हुए खायल डीजे बजाने को लेकर दो कुछों में हुई थी जड़प रश्चत चारोला परवाई के खलाफ मिशन मोड में सीम योगी आदितिनाथ आईए सबसर देवी शरन उपाद ध्याय को किया सस्पेंड अलीगर में जमीन के पत्रे में घुटाले को लेकर की गई सारवाई मनेश से सौधिया की जमानत ग्याजिका पर सुनुवाई के लिए नई बेंच का किया गया गठन सीजे आई डीवाई चंदर्चून ने गटित की नई बेंच संजेब खन्ना की बेंच के जज़ जस्टिस संजे कुमार ने खोद को कर लिया था एंसी एसी ने कनाडक सरकार को भेजा नोटिस कनाडक सरकार पर अनुस्मूची जाती के कल्यान के फंडका दुरुप्यों का आरोप एक हफ्ते में मांगा जवाद यूपिकेम बेटकर नगर में गाजे बाजे के साथ निकाले गई पौधों की बारात मौके पर जिलादिकारी ने लोगों से पेल लगाने क्या पेल के बुलन्द शेहर में लुहारली तोल पलाजा पर वाहनों की कतार में फसी अम्बूलेंस रागीरों ने सोचल मीडिया पर पोस्ट किया विडियो गाज़बाब में नाले में गिरे शक्स का रेस्क्यू ट्राफिक कर्मियों ने बचाई जान घाल शक्स को पहुंचा आगिया अस्पतार यूपिके नोटा में कार हाथसे का शिकार घटना में तीन की मौत नौ बुरी तरह से जख्मी सभी को अस्पताल में बर्टी करा गया चार की हालत कम थी महराश के नवी मुंबई में दैशन बस सडख हाथसे का शिकार हो गई घटना में पांच लोगों की मौत की कबर उन्चास लोग बुरी तरीके से जख्मी हुए ड्रेटनोडा में तेश रफ्तार पिकप बिकाबू होकर जा पलते ही सलख हाथसे में तीन लोगों की मौत कई लोग खायल उत्रखन की बदिनाथ में पहार से मलबा आने की वज़े से नाशनल हाईवे हुआ बन सडख के दोनों तरफ लगा लंबा जान हाईवे से मलबा आने का काम लगातार जारी तो खबरों का सिलसिला लगातार जारी है और आगे देखे साथ मिनट में देश दुनिया की सतर बड़ी खबरें बने रही रेपाब्लिक भारत के साथ उत्रखन के रूर्की में विधार काजी निजामुद्दीन के समर्थकों का हंगामा दूसरे समदाय के घरों पर पत्राब कारों पिडितों ने पुलिस से की इंसाफ की मान यूफिके मिरट में दो पक्षों में पत्राब हो गया जहां कई लोग हुए खायल डीजे बजाने को लेकर दो कुछों में हुई थी जड़प मनेश से सोधिया की जमानत ग्याजिका पर सुनुवाई के लिए नई बेंच का किया गया गठन संजेब खना की बेंच के जड़ जस्टिस संजे कुमार ने खोद को कर लिया हाँ एंसी एसी ने कनाडक सरकार को भेजा नोटेस कनाडक सरकार पर अनुस्मूची जाती के कल्यान के फंडका दुरुप्यों का आरोप एक हफ्ते में मांगा जवाद यूपिकेम बेटकर नगर में गाजे बाजे के साथ निकाले गई पौधों की बारात मौके पर जिलादिकारी ने लोगों से पेल लगाने क्या पेल के बुलंद शेहर में लुहारली टोल प्लाजा पर वाहनों की कतार में फसी अम्बुलन्स रागीरों ने सोचल मीडिया पर पोस्ट किया विडियो गाज़बाब में नाले में गिरे शक्स का रेस्क्यू ट्राफिक कर्मियों ने बचाई जान घायल शक्स को पहुंचा आगिया अस्पतार महराज के नवी मुंबई में दर्शन बस सडख हाथ से का शिकार हो गई घटना में पांच लोगों की मौत की कवर उन्चास लोग बुरी तरीके से जख्मी हुए ड्रेटर नोड़ा में तेज रफतार पिकप बिकाबू होकर जा पलते ही सलख हाथ से में तीन लोगों की मौत कई लोग खायल उत्रखन की बदिनाथ में पहाड से मलबा आने की वज़े से नाशनल हाईवे हुआ बन सडख के दोनों तरफ लगा लंबा जान हाईवे से मलबा आने का काम लगातार जारी तो खबरों का सिलसिला लगातार जारी है और आगे देखें साट मिनट में देश दुनिया की सतर बड़ी खबरें बने रही रेपाब्लिक भारत के साथ उत्रखन के रूर्की में विधार काजी निजामुदीन के समर्थों का हंगामा दूसरे समुदाय के घरों पर पत्राब कारों पिडितों ने पुलिस से की इंसाफ की मान यूफिके मिरट में दो पक्षों में पत्राब हो गया जहां कई लोग हुए खायल डीजे बजाने को लेकर दो कुछों में हुई थी जड़प मनेश से सोधिया की जमानत ग्याजिका पर सुरुआई के लिए नई बेंच का किया गया गठन सीजयाई डीवाई चंद्रचूर ने गठित की नई बेंच संजेब खना की बेंच के जज़ जस्टिस संजे कुमान ने खोद को कर लिया था अला एंसीसी ने कनाडक सरकार को भेजा नोटेस कनाडक सरकार पर अनुस्टूची जाती के कल्यान के फंड का दुरुप्यों का आरोप एक हफते में मांगा जवाद यूपिकेम बेटकर नगर में गाजे बाजे के साथ निकाले गई पौधों की बारात मौके पर जिलादिकारी ने लोगों से पेल लगाने क्या पेल के बुलंद शेहर में लुहारली टोल प्लाजा पर वाहनों की कतार में पसी अम्बुलन्स रागीरों ने सोचल मीडिया पर पोस्ट किया विडियो गाज़बाब में नाले में गिरे शक्स का रेस्क्यू ट्राफिक कर्मियों ने बचाई जान घायल शक्स को पहुंचा आगिया अस्पतार यूपिके नोटा में कार हाथसे का शिकार घटना में तीन की मौत नौ बुरी तरह से जख्मी सभी को अस्पताल में बर्टी करा गया चार की हालत कम थी महराश के नवी मुंबई में दैशन बस सडख हाथसे का शिकार हो गई घटना में पांच लोगों की मौत की कबर उन्चास लोग बुरी तरीके से जख्मी हुए ड्रेटनोडा में तेश रफ्तार पिकप बिकाबू होकर जा पलते ही सलख हाथसे में तीन लोगों की मौत कई लोग खायल उत्रखन की बदिनाथ में पहाड से मलबा आने की वज़े से नाशनल हाईवे हुआ बन सडख के दोनों तरफ लगा लंबा जान हाईवे से मलबा आने का काम लगातार जारी तो खबरों का सिलसिला लगातार जारी है और आगे देखे साट मिनट में देश दुनिया की सतर बड़ी खबरे बने रही रेपाब्लिक भारत के साथ